हेलो दोस्तों मैं विजय ठाकर आपका स्वागत करता हूं step up academy जहां हम लोग आज बात करने वाले हैं class 11 में chapter number 8 जिसका नाम है measures of central tendency का एक पार्ट जिसका नाम है mean अब यह mean होता क्या है सबसे पहले हम लोग यह समझ लेंगे कि central tendency क्या होता है central tendency का मतलब होता है कि for example अगर मान लेते हैं हमारे पास जितनी भी वैल्यूज आ जाएं और उसमें से हम लोग किसी एक वैल्यू तक के पहुंचने की कोशिश करना चाहते हैं for example मैंने बोला zero to 1000 अगर 100 के बीच में बोलू या और बोलू हर हर किसी निंसान के साथ अगर इसा ही कुछ गेम खाएं जायं कि उसको कहा जाएं कि बता So तो कोई बोलेगा 500 कोई बोलेगा 550 कोई बोलेगा 450 कोई बोलेगा 650 तो सारी ही वैलियू जो है लगबग लगबग average तो सही है तो किसी भी चीज के average पहुंचने के लिए जो हम लोग तरीके अपनाते हैं उसको हम लोग बोलते हैं तो मेरे क्याल से समझ में आ गया होगा कि सेंटरल टेंडेंसी का मतलब क्या होता है तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं इसके होती है 500 कोई मान लेते हैं लिटरेट परसन होंगा वह भी बोल रहा है 500 कोई बोल रहा है इसको 650 कोई बोल रहा है एप्रॉक्स क्या बोलते हैं एप्रॉक्स तो किसी भी चीज की एप्रॉक्स वाल्यू जो होती है उसको हम लोग क्या बोलते हैं यहाँ पर central tendency तो यह बोल रहा है कि इतनी सारी चीज़ा है हमारे पास और हम लोग क्या चाहते हैं किसी single measurement पे पहुचना तो उस single measurement पे पहुचने के लिए हम लोग जो कोशिश करते हैं उसको बोलते हैं यहां पे measures of central tendency which can describe the main characteristics of the series और यह क्या करता है किसी भी series की main characteristics को बताने का काम करता है अब यहां पे जो word आया है series generally हम लोग जब भी कोई question solve करते हैं तो हमारे पास उसके लिए क्या होता है यहां पे data होता है चलिए अब यह data को statistics में जब हम लोग solve करने जाते हैं तो इसको क्या कहते हैं हम लोग यहां पे series कहते हैं अब यह series कौन सी है दिवाली वाली series नहीं है भया यह series है calculation वाली ओके बट series क्या होता है किसी भी चीज़ का अगर हम लोग continuation form की बात करें तो उसको क्या बोलते हैं हम लोग series क्या बोलते हैं भया series अब यह statistics में जो series है वो कितने type की होती हैं हम लोग यह समझते हैं तो statistics में जो series होती है वो generally 3 type की होती है ठीक है सबसे पहली जो series होती है उसको बोलते हैं हम लोग individual series क्या बोलते हैं बहुते हैं इंडिविज़ इंडिविज़ का मतलब क्या है single अभी मैं आप लोगों क्या दिख रहा हूं यहां पर signal तो ऐसी कोई भी value जो हमेशा अकेले हो उसको हम नहीं लेगा है यहां पर एक्स क्या बोलेंगे एक्स और फैल्यू को किस series में लेना है तो उसको लेना है हम lotS इंडिविजूल में तो मैंस हम लोग करते ना जब कोई वाल्यू हमें पता नहीं होती है तो हम लोग उसको क्या माल लेते हैं एक्स मालेते है यह देटा इस गिवन इंडा सिंगल फॉर्म इस नोओन अज इंडिविजूल सीरीज यहां पर individual series कहलाएगा आगे हम लोग बढ़ते हैं दूसरी series की बात करते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं यहां पर discrete series अब यह discrete का मतलब जहां पर variation है क्या है जहां पर variation आ जाए कैसे variation तो sir जहां पर x और f की value हो उसको हम लोग बोलेंगे discrete series generally जो x होगा वो हमेशा in the form of serial number होगा I repeat यह यहां पर जो x होगा वो serial number के form में होगा जैसे for example one two three four five six up to so on but यहां जो frequency होगी और frequency की हमेशा हम लोगों ने quality क्या बताई है भाई कि frequency हमेशा होती है ups and downs में तो frequency कैसी होनी हमेशा ups and downs में तो frequency को हम लोग अभी लिखने की कोशिच करेंगे भाई कैसे लिखते है देखते है three two three four five तो यह जो values दी गई है कैसी दी गई है ups and downs में तो ऐसी values जो ups and downs में दी जाएगी उनको क्या बोलेंगे हम लोग यहां पर frequency चलिए तो हम लोग को यह भी समझ में आ गया की डिस्क्रीट सीरीज क्या होता है चलिए आगे हम लोग बड़ते हैं यहां पर हम लोग रिपीट कंटिनियर सीरीज वो सीरीज होती है जहां पर आपको डेटा लिमिट्स के फॉर्म में दिया जाए फर एक्जामपल टेंट टू ट्वेंटी टू थर्टी टू फॉर्टी टू फॉर्टी टू फिफ्टी अब यहां देखिए पहला वाला जो एल्टू की वालिव ह यह दो अरे थीगा फॉर्म में बडाबर है ब हम लोग यह जाता इसे के साथ आपको दी जाती हैं इसमें फ्रीक्वेंची तो देया म probabilnya फ्रीक्वेंची दिया तहाई है क्या है साफील करता है मिली सिरीज से शो करता हूげ सच मेजर सार कॉल मेजर सद्रे पर किमा लोग पर छाइन नील ओव और फसको क्या बोलेंगे बहुत स्mb को गए पर थे चस्टू नंटू मंटू संटू पता खड़ए हुए हैं इन सब की हम लोगों को एज को संटोटल लिया और इस संटोटल को को कितने लोग हैगं 12345 तो यह हमारी आ गई भई आ अवरेज या तो कौनसी वैल्यू आ गई हमारी सेंटरल टेंडेंसी की वैलियों काई की वैलियों आ गई भाई सेंटरल टेंडेंसी की वैलियों कोई चलो आगे हम लोग बढ़ता है हम लोग मीनिंग की बात करेंगे कि जो सेंटरल टेंडेंसी होता है उसका मतलब क्या होता है okay measures of central tendency is a single value हमेशा क्या बताएगा आपको single value generally जो क्या होती है approach होती है क्या होती है generally वो approach होती है which is used to represent an entire set of data ठीक है वो क्या बोलता है entire set of data बतला पूरे set of data की एक approximate value होती है single value जो होती है उसको क्या कहा जाता है यहाँ पे central tendency कहा जाता है I repeat तो इसको calculate करने के लिए हमारे पास तीन अस्त्र सस्त्र है क्या क्या तो सबसे पहला है भाईया mean दूसरा है median और तीसरा है mode अब यह mean क्या होता है तो mean generally जो भी आपके पास data available है उसकी average value को हम लोग बोलते है mean क्या क्या बोलते हैं उसकी average value को mean median का मतलब क्या होता है median का मतलब होता है किसी भी series में जब आप मिड़ पॉइंट पे पहुच जाते हैं तो उसको क्या बोलते हम लोग median ओके और किसी भी series में जब हम लोग highest frequency की बात करेंगे तो उसको हम लोग बोलेंगे यहां पर mode ओके चलिए यहां पर सबस्ते तो mean क्या होता है किसी चीज का average median क्या होता है किसी चीज की mid value और अगर सबसे highest frequency की बात करें तो उसको क्या बोलते हम लोग mode तो central tendency को solve करने के लिए हमारे पास तीन सस्थर है क्या नाम है उसका 3M क्या ना में बिटा 3M कौन कौन से तो पहले को बोलते हैं हम लोग mean दूसरे को क्या बोलते है मीडियन और तीसरे को क्या बोलते हैं यहां पर मोड अब यह मीन का जो सिंबल होता है वो क्या होता है सर तो एक्स बार होता है अगर मीडियन की बात करें तो इसका सिंबल होता है एमी और मोड की बात करें तो इसका सिंबल होता है जैड ओके चलिए तो हम लोग को सेंटर टेंडेंसी थोड़ा are to present huge data in summarized form बहुत बड़ा डीटा भी जो होगा उसको सबसे छोटे form में लाने का काम करेगा कौन तो भाई central tendency काम करेगा क्या होता है it is very difficult to grasp large number of numerical figures बहुत सारे जब numbers हमारे पास होंगे तो हम लोग उससे grasp कुछ भी नहीं कर पाएंगे तो उसको shortest form में लाने का काम कौन करता है यहां पर central tendency करता है number two to make the comparison easier comparison easier मतलब आपके पास जो डेटा पहले का रखा हुआ है अभी जो डेटा है उन दोनों के बीच में क्या करा जाएगा भीया यहां comparison करा जाएगा but central tendency क्या करेगा इसको आपको आसान बना के देने का काम करेगा okay averages are very helpful averages क्या करते हैं बहुत ही helpful होते हैं for making comparative comparative study का यहां पर काम करेंगे as they reduce the mass of statistical data और क्या करेंगे जो statistical data का जो mass है उसको क्या करेंगे कम मतलब जो बहुत सारा data उसको क्या करेंगे यहां पर कम करने का काम करेंगे okay data to a single figure जो mass of statistical data है उसको किसमें convert करेंगे यह लोग single figure में यहां पर क्या करेंगे भईया convert करने का काम करेंगे आगे बढ़ते हैं to help in decision making और क्या करता है तो आपके पास जो भी problems आएगी उसमें decision लेने की कोशिश करेंगे पता चल रहा है गाड़ी चला रहा है हाथ दे रहे है राइड वाला गाड़ी ले रहे है लेफ्ट मोड इसके करन क्या हो जाए गभी accident हो जाएगा तो क्या करो भाई तो decision लेना सबसे पहले सुरू करो तो central tendency क्या करता है आपको decision लेना सिखाता है क्या लेना सिखाता है decision लेना सिखाता है okay average provides such values which become guidelines for decision making ठीक है तो average क्या करता है आपको guidelines देता है कि how to make the decision okay आगे क्या बोलता है to know about universe from a sample अब पूरे universe में से आप कुछ भी sample उठाओ ये भी central tendency का ही part होता है क्योंकि इस पूरी countries का data एक साथ एक जगा लाना बड़ा ही difficult काम है बट कहीं से sample तो लिया जा सकता है ना तो वो लेंगे कैसे तो लेंगे भाईया central tendency कैसे लेंगे भाईया central tendency से average is also help in obtaining an idea average क्या करता है आपको help करता है obtaining an idea मतलब idea देने के लिए okay of a complete universe by means of sample data by means of sample data मतलब sample data देने के लिए यह क्या करते है मेली यहां पर support करते है कौन support करते भाई साब क्या नाम है तो central tendency क्या करती है sample data के आपको support करती है to trust precise relationship ठीक है यह trace कर लेगा किसको यह precise relationship को बतलब छोटे-छोटे data के बीच में जो भी relationship होगी उसको track करना बड़ा ही इसके लिए आसान है average becomes essential when it is desired to establish relationship between different groups in quantitative terms ठीक है और यह क्या बोल रहा है भाई कि अलग-अलग जो average है उसमें क्या करेगा वो relationship क्या करेगा यहां पर create करेगा क्या create करेगा भाई relationship create करेगा अब requisites of a measures of central tendency मतलब किसी भी central tendency की क्या-क्या minimum requirement होती है जिससे वो central tendency बनेगी इसकी हम लोग बात करते हैं a good measure of average must possess the following characteristics number one rigidly defined rigidly का मतलब होता है fix मतलब इसमें अगर rules and regulations बना दिये जाए तो इसमें change करना बड़ा ही difficult काम है change बहुत आसानी से यहां पर नहीं किया जा सकता okay and average should be clear and rigid जो भी आप average निकालेंगे वो बहुत ही clear होना चाहिए और rigid होना चाहिए okay so that there is no confusion तो इसके कारण क्या होगा confusion बिलकुल भी नहीं होगा and there is one and only one interpretation और इसके कारण जो result होगा वो एक निकलेगा अलग-अलग बंदों के अलग-अलग result नहीं आएंगे भाई एक ही result यहां पर आएगा based on all the observation और बोल रहा है कि जो central tendency है उसकी एक requirement है कि यह सारे observations को consider करती है repeat यह क्या करती है सारे observations को क्या करती है भाई consider करती है बोलता है average should be calculated by taking into consideration क्या लिया जाएगा तो हमेशा average लिया जाएगा इसको base माना जाएगा each and every item of the series और जो भी item है series का उन सब को यहां पर consider एक एक बार किया जाएगा तो यह सारे request की बात हो रही है यहां पर है requirement सी बात हो रही है it should be at least affected by fluctuation of the sampling मतलब जो हम लोग sampling करते है उससे बहुत जादा impact इस पर नहीं परता है क्यों नहीं परता क्योंकि central tendency अपने आप में approximate single value होती है इसी लिए इस पर कोई भी impact यहां पर नहीं परता है क्या देता है भाईया samples को भी stable कर देता है मतलब इसमें बहुत ज्यादा fluctuation के chances नहीं रहते है capable of further algebraic treatment ठीक है जितने भी algebraic treatment होते है alphanumeric form में होते है इन सब को calculate करने में क्या करता है यह help करता है okay average should be capable of further mathematical and statistical analysis ठीक है क्या क्या करता है यह mathematical or statistical analysis यहां पर करने के लिए help करता है to expand its utility ताकि जो भी इसको use करें उसकी needs जो है यहां पर complete हो सके easy to understand and calculate और गोर रहा है easy to understand and calculate मतलब आपको इसको समझना बहुत ही आसान है एक ऐसा person जिसने बहुत ज़्यादा पढ़ाई भी नहीं करी है बट वो इस data को देखके समझ जाएगा कि हां किस चीज के लिए यह बनाया गया है construct किया जाए और इसको calculate करने के लिए बहुत ही simple method यूज किये जाते हैं जो कि हम लोग ने 3M में बात करे थे कौन-कौन से mean, median और mode ओके without reducing its accuracy and other advantages ठीक है बहुत ज़्यादा accuracy में यहां बात नी करेंगे क्यों कि यहां पर बात होती है हमेशा averages पर किस पर बात होती है भाई averages पर बात होती है चलिए आगे बढ़ते हैं और क्या होता इसमें not affected much by the extreme values मतलब बहुत ज़्यादा extreme value भी है तो उससे भी बहुत ज़्यादा central tendency के calculation पर effect नहीं पढ़ने वाला है यहां पर the value of an average should not be affected much by extreme value मतलब कि यहां पर जो भी average निकाला जाएगा उसमें बहुत ज़्यादा extreme value से effect नहीं पढ़ने वाला है if one or two very small or very large item unduly affect the average the average value may not truly represent characteristics of the entire set of data मतलब एक डेटा बहुत ज़्यादा बढ़ा हो जाए एक डेटा बहुत ज़्यादा चोटा हो जाए तो इन सबसे उस average में बहुत ज़्यादा impact नहीं पढ़ने वाला है तो यह हम लोगोंने कुछ requisites की बात करी requirement की बात करी किसकी central tendency की ओके अब हम लोगों को एक main topic पर आना जो की first pillar है to calculate the central tendency वो है arithmetic mean ठीक है अब यह mean का मतलब क्या होता है भाई इसको ज्यान से समझते है यह बंदा भी confusion mean को लेके ओके चंटू, बंटू और मंटू तीनों गए भाई होटल में क्या खाना है भाई तो यह चले गए अब इन लोगों के पास कुछ amount रखा हुआ था चंटू के पास 10 रूपीज था बंटू के पास 20 रूपीज था और मंटू के पास 30 रूपीज था यह लोगोंने वहाँ जाके क् 60 रुपीज का कुस सामान ले आज चलिए ठीक है तो यह 60 रुपीस का सामान ले आख ओके अब इनने बुला कि भाई पर हैं वह कितना खर्चा हो रहा है हमारा तो 20 रुपीज खर्चा हो रहा है तो अब यह जो चंटू महाराज है इस चंटू महाराज को 10 रुपे और देने पड़ेंगे किसको देने पड़ेंगे तो यह मंटू महाराज को देने पड़ेंगे ठीक है ओके अब यह जो बंटू है इस बंटू को भी इसको कुछ ना कुछ पैसा देना पड़ेगा ठीक है कि देना पड़ेगा कि नहीं देना पड़ेगा ना वाई क्योंकि हर किसी का खर्चा कथा है 20 रूपी तो यहां से मानस हो गया 10 और यहां क्या हो गया प्लस 10 अब इसी तरीके से एक एक वैल्यू का जो हम लोग average निकालते हैं वो एक एक वैल्यू का burden होता है किसी भी person पर उसी को हम लोग बोलते है arithmetic mean अब हम लोग इसको easy language में average भी कह सकते हैं क्या बोल सकते है भाई average तो meaning समस्थते हैं सबसे पहले है it is defined as the sum of all the values of all the observation जितनी भी values दी गई है उन सब का sum total divided by the number of observation it is denoted by x bar तो इसको denote कैसे करना भीया? x bar कर दिया भीया x bar से denoted क्या बोल रहे हो? तो यह बोल रहा है sum of all observation upon number of observation तो हमारा जो example था चंटू बंटू और मंटू का वो आपको शायद समझ में आ गया होगा वो क्यों समझाया गया था ओके चलिए अब हम लोग बात करेंगे कि जो arithmetic mean हो कितने type की होती है तो यहाँ पर दो type की arithmetic mean होती है जिसको हम लोग पहले कहते है simple arithmetic mean जहां पर बहुत जादा data fluctuate ना हो उसको बलता है simple arithmetic mean when each value in statistical series is given equal importance अगर मालने थे सभी को importance कैसी दी जाए बराबर दी जाए the average is called simple average और unwaited average और उसको क्या बलेंगे simple average और unwaited average ओके weighted arithmetic mean की बात करते है when each value in statistical series is not given सारा data हमें एक साथ नहीं दिया गया हो तब equal importance then some weights are assigned to them मतलब उनको क्या करा जाएगा कुछ weight assigned किये जाएंगे मतलब for example अगर माल लेते हैं कोई बबलू नाम का बंदा है ठीक है अब बबलू नाम के बंदे का weight मैंने 26 kg रख दिया तो यह मैंने weight assign करा है exactly उसका weight माल लेते हैं 24 kg है बट assign के तक या भी हमने 26 kg किया है तो यह क्या हो गया भई हमारे यह assign करने वाला जो system है उसको क्या बोलते हैं हम लोग weighted arithmetic mean क्या बोलते हैं यह weighted arithmetic mean ओके अब यह mean को calculate करने के लिए हमारे पास 3 type की series होती है पहली series का नाम दिया मैंने individual series where the data is given in the form of single values and the single values is considered as x मानेंगे हम लोग single values को x मानेंगे okay discrete series इसुट इस सिरिज में हाए वो दिया रहेगा आपको x और fk Form में किस फॉर में दिया रहेगा भाई x और F के फॉर मैं और जो continuous series आउस में series which items are listed singly मतलब data कैसा होगा भाई single form में होगा each item is given a separate value हर एक item के value क्या होगी यहां पे single होगी calculation of arithmetic mean in individual series by three methods और बोर रहा है कि जो individual series है उसमें हम लोग तीन methods का इस्तेमाल करने वाले हैं यहां पे तो individual series में data क्या होगा या ex होगा अब यहांपर फ्रीक्वेंसी की बात करें तो सबमें equal होती है इसी लिए यहां up frequency को मैं consider नहीं कर रहा हूं यहां मैं frequency को makes you know क्यप की होगी हाँए यहां पर one होगी तो करता हूं रिकष में पर डिया जायेगा उसमें आपको sum total करना है data का और जो number of observations दियेगा है उससे क्या करना है इसको divide करना है उसका division करना है okay all the units are added and then their total is divided by the number of items okay क्या बर रहा है जो भी unit दी गई है उन सब को add करो then their total is divided by the number the quotient becomes the arithmetic mean for example x bar is equal to summation of x upon n x bar क्या हो जाएगा summation of x upon n तो x bar की value जो है वो क्या कहलाएगी यहां arithmetic mean summation of x क्या कहलाएगा sum of all the values of item and क्या कहलाएगा total number of items okay तो यह हम लोगों ने अभी बात करी कि direct method होता क्या है अब हमें यह data दिया हुआ है तो इस data में देखते हैं कि n की value कित्ती दिये भाया 10 x कित्ता दिया हुआ हमें तो x की values दी गई है कित्ती 10 और formula क्या बोलता है यहां पर summation of x upon n तो जब हम लोग ने इसका sum total करा तो वह कित्ता आता था भाया 415 किससे डिवाइड कर दिया आपने n से डिवाइड कर दिया so the value is 41.5 तो यह हमारा direct method था individual series का ओके आगे बढ़ते हैं हम लोग आते हैं किस पर shortcut method पर या assumed mean method पर अब यह shortcut method और method में क्या करना पड़ता है पहले हम लोग इसको समझते हैं okay symbol तो वही रहेगा x बार बट यहां पर क्या करना पड़ता है एक value को assume करना पड़ता है ठीक है तो यह a का मतलब होता है यहां पर assumed value अब यह assumed value कहां से लेनी है तो assumed value हमेशा लेनी पड़ेगे आपको x वाले data में से अब कौन सी ले ले सर कौन सी ले बई सबसे बड़ी value ले सबसे छोटी नहीं ऐसा मत करो एक काम करो सबसे minimum value देखो वहाँ पे कितनी है और maximum value देखो कितनी है minimum plus maximum divided by 2 कर दो क्या कर दो भाई divided by 2 कर दो अब इससे जो भी value आई ठीक है फर example यहाँ पे देखें हम लोग सबसे minimum value हमें देखना है कोई ठीक है तो इसमें सबसे minimum value कौन सी दिख रही है तो यह 32 ले ली ठीक है अब maximum value कौन सी दिख रही है for example मैंने 48 ले ठीक है तो minimum plus maximum करा 32 plus 48 divided by 2 करा तो यह 8 plus 210 हो गया यह 80 हो गया 80 divided by 2 कर लिया मैंने ठीक है तो अब माल लेते हैं यहाँ पर मैंने कित्ती value ले लिए 80 divided by तो कितना आगया भी है यहाँ पर 40 आगया अब यह जो 40 आया क्या दिया हुआ है क्या इसमें नहीं दिया अगर 40 नहीं दिया तो भी उससे बड़ी value देखो ठीक है आप इसमें कुछ भी एजियूम कर सकते हो बट मैं कोशिश करता हूं कि पूरी class का answer लगभग एक जैसा है तो जो भी आपकी minimum plus maximum value divided by 2 करने से जो भी value आएगी उससे बड़ा number या exactly वही number लेना है हमें तो आपको यह तो समझ में आ गया कि A कहां से assume करना है तो A assume करना है हमेशा x में से ठीक है इसके बाद हम लोग बात करेंगे इसमें dx की अब यह dx का मतलब क्या होता है deviation from the value of x कि आप जो exactly value है x की उससे कितना आप deviate हो रहे है that is known as deviation from x और इसका formula क्या होता भया x minus a ओके अब यहां से आपके पास answer आ चुका है कैसे answer आ चुका है समझें आपकी अगर dx की value negative आ रही है मतलब sum total of dx जो है वो negative आ रहा है तो answer जो है आपके assumed value से कम होगा अब dx की जो value है वो positive आ रही है तो answer आपका assumed value से क्या होगा भया जादा होगा तो अगर मन लेतें dx की value zero आ रही है तो आपका answer assumed value के बराबर होगा तो answer आपके सामने है आपने जो भी calculation किया ठीक है तो परेशान होने कि बिलकुल भी जरुएत नहीं है यह हमें पुरा question देके रखा हुआ है सबसे पहले हमनों question के पहले formula समझते की formula क्या होता है तो formula होता है x bar is equal to a plus summation of dx upon n तो यहां बोड़ रहा है जो a है इसका मतलब है assumed average मतलब assumed value लेना है और हमेशा किस में से लेना भाया x में से लेना dx का मतलब क्या होता है division from x और dx का formula क्या होता बहिया x- से और यहां पर number of items क्या होता है एंका मतलब यहां पर number of items अब question दिया हुआ और question में पूछा है कि यह calculate करके दो बट यहां पर मुझे यह पताओ कि यहां पर a क्या लेना है तो सरे यह तो वही लेना है minimum plus maximum divided by 2 ओके आप यहां पर यह वैल्यू दी गई है x की पूरी की पूरी और यहां पर हमें निकालना है d x तो कैसे निकलेगा भिया x minus a से तो हमने क्या करा यहां पर एक्जामपल अज्यूम कर लिया 48 को तो यहां 48-48 करेंगे तो कितना होजाएगा भी यह 0 32-48 42-48 39-48 36-48-48-48-48-48-48-48-48-48-48-48-48-48-48-48-48-48-48-48-48-48-48-48-48-48-48-48 तो यह सारी वैल्यू जा गए ठीक है अब इनका हम लोग समव्टोटल करते तो पहले ही यह वैल्य किया करते हैं भई जिटेव एल्यू को पिक कर लेते हैं नगेटेव एक यह हो गई नगेटेव वैल्यू एक दो तीन है चाहर पांच छह साथ साथ नेगेटे वैलियो देखिए आप पॉजिटेव दिख रही है क्या एक भी पॉजिटेव नहीं इन सबका सम्टोटल कर दिया अब ध्यान सुनना इन सबका सम्टोटल करेंगे तो समेशन आफ डी एक्स जो है वो भी आगा नेगेटेव मतलब आंसर इस लेस देन मतलब आंसर जो है आपका 48 से कम आएगा यह तो बात है चलिए अब हम लोग इसको सॉल करने की कोशिश करते वही तो एक ही जगह वैलू पुट कर दी मैंने कितनी वही आफ फॉर्टी एट समेशन आप डी एक्स की वैलू पुट कर दी मानेस 65 डिवाइड़ का कर दिया तो 48 मानेस 6.5 किया तो आया 41.5 बताओ सही है कि नहीं है सही है क्यों क्योंकि आपने अज्यूम लिया ता उससे वैल्यू क्या हुए आपकी कम हुई है या कम आई है यहां तक के बाद समझ में आ गई होगी और हम लोग नेक्स बात करेंगे यहां पर स्टेप डिवेशन मेटड क स्टेप डिवेशन मेटड में बहुत जादा दिमाग लगाने की ज़रत नहीं है यहां देखें हम लोग तो यहां हम लोग बात करने वाले हैं जो एरिदेमेटिक मीन है उसका सिंबल क्या होता भीया एक्स बार एक्स बार तो होता है ठीक है और शॉर्टकट मेटड में भी ह अब कहां से पिक करते हो तो आपने कहां सर एक्स में से लेते है किसको लेना है तो मिनिममम वाल्यू प्लस मैक्सिमम वाल्यू डिवाइडड बाई टू को लेना है और जो भी वाल्यू आएगी या तो वह एक्जाक्ली वही वाल्यू हो या तो क्या हो जा उससे बड़ी वा इस एक्स लिखेंगे अपन एन मंप्राइट बार चीट अब यहां अन्सここ तो अपन सीव के चलिए तो हमारे पास यह CCC बहुत पर रहा है इसका मतलब होता है और प्हों पनसी आ रिकल्ट फांद पर क्या होता है common factor अभी एक आपक मचाने वाला है विच डिवाइट्स क्या करेगा भाहिया विच डिवाइड्स डी एकसे से वैल्यू जो डीएक्स को डिवाइट करते उसको क्या मानेंगे हम लोग यहाँ पिक common factor यह बात हम लोग को एक्जाम में याद रखते हैं तो यह हो गया हमारा फॉर्मिला चलो इसको हम लोग एक बार क्रॉस्चेक कर लेते हैं तो यह बोलता क्या है स्टेप डिवीशन में डिवीशन फॉम देवाइड बायर कॉमन factor ऐसा deviation जो डिवाइड कर सकते हैं हम लोग किस से पाहिया common factor से to get step deviation क्या लेने के लिए step deviation लेने के लिए these steps deviation are used to calculate the value of arithmetic mean और यह किस के लिए सबसे important है ज़ा arithmetic mean को calculate करने के लिए बहुत जादा क्या है बहिया important है okay formula क्या हो गया x bar is equal to a plus summation of d dash x लिख लेता हूँ में यहाँ पे upon n multiplied by c okay तो यहाँ पे d dash x का मतलब क्या होगा बहिया x minus upon c और summation of d dash x का मतलब क्या है sum of the step deviation और c का मतलब क्या होता हो यहाँ पे common factor okay which divides dx क्या होता भया which divides dx यहाँ तक के कोई दिक्कत समस्या परिशानी है तो बताइए भया अब हम लोगो करना पड़ेगा इसी के साथ question समझते है इसको find the arithmetic mean by step deviation method step deviation method can be based only when deviation from assumed mean are divisible by common factor ऐसा कुछ भी हो जिसमें divisibility हो और common factor से divide किया जाए उसको हम लोग बोलेंगा भया arithmetic mean को solve करना step deviation method से okay यह data दिया गया है आपको okay अब हम लोग इस data को यहाँ पर देख लेते हैं तो यहाँ पर number of students जो दिये हुए है जिसको हम लोग consider करेंगा यहाँ पर एक्स ओके अब यहाँ पर जो marks दिये गाए यह भी दिये गाए बट यहाँ पर द्यान समझेगा एक्जाम में confusion होती है तो यहाँ पर जो data दिया गया है कितना दिया गया है उसको मानेगे हम लोग observation और यह जो data दिया गया है उसको क्या माल लेंगे हम लोग x अब हमें क्या निकालना है यहाँ पर dx निकालना है और dx का मतलब क्या होता है x minus a तो हम लोग generally जो निकालते हैं minimum plus maximum divided by 2 से आप चाहे तो इसमें से कोई value assume भी कर सकते जैसे for example value कर लिए assume क्या 50 मतलब 85-50 करेंगे 60-50 करेंगे 50-50 करेंगे 75-50 करेंगे यह up to so on यह minus करते जाएंगे भया ओके अब यह minus करने के बाद जो भी value आएगी वह या तो negative में आएगी या तो positive में आएगी बाद यहां पर हम लोग माइनस करेंगे तो यह value देखिए negative में आएगी भया 60- यह positive आईगी 50-0 ओके यह क्या होगे 75-50 positive में आएगी 55 यह negative आएगी यह क्या होगे 55-50 positive होगी यह 70-50 positive 45-5 45-50-5 क्या होगा भई नेगेटिव और 65-50 तो हम लोग क्या करते हैं नेगेटिव वैल्यू को प्रिक कर लेते हैं यह नेगेटिव वैल्यू आ रही है मतलब 5 प्लस 10 प्लस 35 मतलब यह 15 प्लस 35 मतलब 50 जो है वह वैल्यू आगई बट इसका sum total जो है वो तो करना ही नहीं है क्यों क्योंकि formula में required ही नहीं है जब formula में required नहीं है तो sum total हम लोग नहीं करेंगे अब हम लोग बात करते हैं किसकी बात करते हैं डी डाश एक्स के ओके अब ऐसा कोई नंबर चाहिए हमें सी के लिए जो डी एक्स की वैल्यू को 100% करते मतलब डिवाइड करने के बाद जो कोशेंट है वो क्या जाब या जीरो आ जाए तो वह वैल्यू तो चाहिए ना मुझे तो देखते हैं हम लोग क्या है एक नंबर पाच कॉमन फेक्टर हम लोग ले लेंगे बिटा यहांपे पाच क्योंकि यह सारे नंबर को क्या कर सकता है अनृट परसेंट डिवीजिबल कर सकता है ऑके डिवाइड करते हैं तो यह वैल्यू बच गया इसको करेंगे तो यह पाज़ेव बच जाएगा 20 और दीडास एक्सकिण वैलीवे 20 अगई और पॉजिटिटेव आ गई तो आशार अमेश्वी क्याा होगा च्छिंक जाधा आएगा क्यों कि यहां पर डीडास सेक्सरा बीज हो क्या है वह पॉजिटेव पॉजिटेव है क्या है या पॉजिटेव है तहां समझते है एक्स बार इस इकॉस टो ए प्लस समेशन ओफ डी डाइस अपॉन हैं मंटीप्लाइड वाइड वाइड करें था आपने 50 अब डी डाइस की वाइलियू किती आ गए यह देखिए यहां पर 20 जो की पॉजिटिव थ तो इस तरीके से हम लोग क्या करेंगे वहीया step deviation method को यहां पर solve करेंगे अब हम लोग बात करते हैं discrete series के मैंने कहा कि discrete series वो series होती जहां पर data दो form में होता है पहला जो होता है उसको हम लोग बोलते है x और दूसरा जो होता है उसको बोलते है और बोल रहा है कि हम values जो है वो क्या होती जाएगे continuously repeat होते जाएगे frequency are given corresponding to different value of variables it is computed by the three method और इस discrete series को भी हम लोगो किसे करना है या तीन method से solve करना है कौन कौन से method है तो वही दुबारा हम लोग बात करेंगे direct method दूसरा कौन सा होता है भाया तो shortcut method होता है तीसरा कौन सा होता है तो उसको हम लोग बोलते है step deviation method बोलिए हाँ या ना ठीक है तो यहां तक कि हमें समझ में आ गया अब इन तीनों method से क्या करना है हम लोगो discrete series को solve करना है चलिए सबसे पहले हम लोग आते हैं किस पर भाया discrete series पर आते हैं frequency जो भी data दिया हुआ x form में उसको अगर हम लोग multiply करते हैं काई से frequency से अब जो उसका sum आता है उसको क्या बोलेंगे भाया summation of fx क्या बोलेंगे भाया summation of fx क्या बोलेंगे भाई summation of xx fx ठीक है और divided by the total of frequency और किसे डिवाइड कर देंगे total of frequencies to determine simple arithmetic mean तो formula क्या हो जाएगा x bar is equal to summation of fx upon summation of f ओके अब हमारे को यह question दिया हुआ है और यह description दियो और पहले यह समझते summation of fx मतलब f से multiply कर दो x को और जो भी total आ जाए वो दूसरा यहाँ पे जो frequencies का total दिया गया है वो ओके अब यह question दिया हुआ है marks दिया हुआ 60 student के मतलब की कहीं ना कहीं n की value या summation of f की value तो गी बन है भाई या कितनी 60 calculate average marks by the direct method ओके तो data दिया हुआ है अब यह marks को मैं माल लेता हूँ तो यह एक दो तीन चार पांच यह डेटा दिया हुआ हम लोग को number of student दिये 820 106 और 4 यह data दिया हुआ है चलिए अब हम लोग सब्सक्राइब कर देते हैं 20 x 8 30 x 12 40 x 20 50 x 10 यह कर दिया सारे यह इसकी वैलियो आगई सम्टोटल लागे 2460 फॉर्मिले में पुट कर दिया फॉर्मिला क्या होता है एक सब्सक्राइब सम्टोटल कितरा है 2460 कितनी वैलियो आगे भी यह 41 तो इसी के साथ इसका हमारे पास क्या आचुका है आंसर आ चुका है तो इसमें हम लोग समझ में तो आ गया लगना कि जो डिस्क्रीट सीरीज होती है उसमें डायक्ट में तो बहुत आसान है क्या आंसर निकालता है अगे परें और हम लोगने बढ़ें तो कौन सी सीरीज आ जाएग वह यह इंडिवीज्ट सीरीज के बाद आ जाती है इसक्रीज और डिसक्रीज value को किसको में करना परता है किसी value को और उस value को जिसको assume करते ऐसका नाम क्या दिया हम लोगोने यहां पर ए इक्टाइगी और जो आएकी कहां से चाहां से आईगी पर यह पिए से चाहीं से काम करो minimum value रखो और maximum value रखो divided by two कर दो जो भी value आएगी उससे बड़ा जो नंबर होगा उसको हम लोग क्या करेंगे एक्स बार प्लस समेशन आफ दी एक्स अपॉन समेशन आफ समेशन आफ दी एक्स मतलब एफ को डी एक्स से क्या कर दो मंटिप्लाइ कर दो ओके चलिए वित रस्पेक्टिव फ्रीक्वेंसी कुश्चन हम लोग देखते हैं यह हमें दिया हुआ है मार्क्स मतलब एक्स और नमबर आफ स्टूडेंट मतलब दिये हुए हैं भाया एफ तो यह 20 30 40 50 60 और 70 अप्टू सौन यह दिया हुआ है डीटा यह का दिया वह यह एक्स का डेटा और यह क्या दिया हुआ है फ्रीक्वेंसी एट ट्वेंटी टैन सिक्स्फूर अब देखिये फ्रीक्वेंसी के क्या क्या की डेटा हमेशा होना चाहिए अपस और आउंस में बिलक form में रहता है sequence form में रहता है okay number of student को क्या माल लेता हूँ मिटा मैं यहां पर f माल लेता हूँ और f जो है वो कैसा होना चीह ups and downs में बिलकुल ups and downs में इसके sum total की जरूपत है क्यों सब्सक्राइब क्यों को कि डिवीजन किस से करोगे अब यहां पर dx की वैलिव हम एक अज्यूम करा कहां से बताओ तो आपने करा अज्यूम X में से चलिए यह X में से 40 अज्यूम कर लिया अब यह 20 कहां से आ गया वही तो यहां 20 अब यहां अज्यूम क्या करा 40 तो 20-40 30-40 40-40 50-40 60-40 70-40 अब टू 100 करते जाएंगे आप तो यहां पर पहली वैल्यू आगई भी यह नेगेटिव दूसरी वैल्यू नेगेटिव तीसरी जीरो फोर्त जो है वह आगई 10 फिर आगई 20 और फिर आगई 30 देखिए सारी वैल्यूस मैच कर रहे हैं हमारी ओके अब हमें क्या निकालना है भ 12 इंटू माइनस 10 20 इंटू 0 10 इंटू 10 6 इंटू 20 4 इंटू 30 अब देखिए अब टू सो ओन यह नेगेटिव वैल्यू का सम टोटल और यह पॉजिटिव वैल्यू का सम टोटल ओके तो यह कितना हो गया बहिया सम टोटल कर लेते हैं 2 प्लस 2 4 यह हो गया 340 माइनस करते हम तो यह कितना हो गया 280 तो डिफरेंस अमांट कितना बच गया बहिया कितना बच गया वहिया समेशन आफ डी एक्स की वैल्यू का डिफरेंस तो इनने बुला 60 अब साइन कौन साहना चाहिए वह यह तो साइन मान लेते हैं कि यह निगिटिव साइन है और यह कह है पॉजिट करेंगे तो इसको कितना बचे का यहां पर 41 क्या हो जाएगा भिया 41 क्या हो जाएगा यहां पर 41 चलिए अब हमोग बात करेंगे step deviation method step deviation method में क्या होता भाई तो फॉर्मले पर सब सब हम लोग ध्यान देंगे यह बुलता है the values of deviation are divided by a common factor यहां पर जो भी deviation के value होगी वह हमेशा divide काई से होगी यह common factor to ease the calculation process इसके कारण आपकी जो calculation process है वो क्या हो जाती है बहुत ही आसान हो जाती है okay the deviation obtained after this division are known as step deviation ठीक है क्या मानते है इसको हम लोग step deviation formula की बात करते है formula क्या होता है x bar is equal to a plus summation of fd-x upon summation of f multiplied by c अब यहां fd-x का मतलब क्या होता है भाया तो fd-x का मतलब होता है sum of the product of step deviation of the respective frequency find out कैसे करना है तो इनने का दी डाश-x is equal to dx जो होता है minus a okay यहां हम लोग बोल सकते हैं यहां पर x minus a क्योंकि dx जग हम लोग क्या लिख सकते हैं यह x minus a लिख सकते हैं तो हमारे पास formula क्या आगया यहां पर a plus summation of d-x upon summation of f multiplied by c क्या होगा यहां पर multiplied by c और c क्या होता है आपने आप में सर आपने बताया था common factor और common factor क्या करता है डिवाइड करता है किसको भई यह dx को चलिए हम लोग आप इसके question की भी बात कर लेते हैं formula तो discuss हो गया चलिए formula question आगा आजाते हैं तो question बोलता है यह marks मतलब दिया है एक्स यह number of student मतलब दिया है f ठीक है यह दिया हुआ है x और यह दिया हुआ है f f क्या option डाउंस में दिया बिल्कुल दिया हुआ है देखिए भी या ध्यान से जारा 8 12 20 10 64 ओके और यह serial wise दिया हुआ है ठीक है चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग इसमें हम बात करते हैं आप question के solution की ओके चलिए x दिया हुआ number of student को क्या मान लिया f अब हमें चाहिए क्या-क्या formula के हिसाब से है तो सबसे पहले चाहिए sir a ठीक है एक इसमें से निकालना एक्स में से minimum और maximum value के बीच की value लेनी है ओके अब हम लोगों ने इस में से देखा क्या ले लिया भाया हम लोगों ने यह मान लिया कंसीडर कर लिया चालिस ओके अब कहाचिए मुझे तो समेशन आफ fd-x चाहिए तो समेशन आफ कर लेता हम पहले तो समेशन आफ का टोटल यह आच चुका है ठीक है मैं दब दो चीज़ा चुकिए एक तो यह आचुकिए अब यह सी मतलब कौन फक्टर निकालना पाकिए और समेशन आफ fd-x निकालना यहाँ पर बाकी है चलिए यहाँ पर समझते हैं तो यह dx कैसे निकलेगा x-a से और x-a के लिए a क्या माल लिया आपने x में से 40 माल लिया है क्या माल लिया भी यह 40 माल लिया मतलब 20-40 30-40 40-40 50-40 60-40 और 70-40 up to so on सम माइनस कर दिया हम लोगों ने अब यहाँ देखिए माइनस 20 माइनस 10 0 10 20 30 ओके अब यह d-x की वैली कैसे निकाली x-a upon c ऐसे कोई नंबर बताईए जो इसको 100% कर दे तो ऐसा नंबर मुझे दिखा 10 तो मैंने c की वैली क्यों माल लिया 10 और division कर दिया इसका तो वैली क्या माइनस 2 माइनस 1 0 1 2 3 ओके अब हमें क्या चाहिए यहाँ पे f d-x चाहिए ओके अब क्या करना पड़ेगा f को dx से मंटिप्लाय करना पड़ेगा यह रहा f और यह रहा आपका d-x मंटिप्लाय कर दिया तो यह वैली जाई अब यह नेगेटिव और यह सारी पॉजिटिव इ क्या हो ये पॉजिटिव देवीशन क्या है यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर 10 तो यहां पर आई वो कितनी आई यहां पर 41 आंसर 100 परसेंट साइए कैसे क्योंकि अज्यूंड वैल्यू से आंसर जो है वो यहां पर जादा आ रहा है तो यहां पर हम लोगों ने समझा कि step deviation value जो लाक्य देता है वो हमेशा एसे जादा होनी चाहिए जब आपका deviation क्या हो जाएगा positive अगर deviation negative है तो एसे answer कम आएगा और अगर deviation 0 है तो answer हमेशा a के बराबर यहां आएगा तो इसमें हम लोग बात कर चुके हैं बहुत ही अच्छा method है और discrete series में बस एक ही बात याद रखनी है कि x के साथ जो है आपके frequency आ जाएगी तो आपको थोड़ा सा काम करना पड़ेगा यहां पर f को x से multiply करना पड़ेगा ठीक है discrete series में सबसे अच्छी बात समझने के लिए है frequency आपके ठीक है अगर आपका shortcut method आता है तो आपको क्या करना पड़ेगा f और d को multiply करना पड़ेगा और अगर step deviation आएगा तो f d dash x को multiply करना पड़ेगा बस इतना सा थोड़ा बहुत सा क्या है इसमें चेंज है चले आगे हम लोग बढ़ते हैं अब बात करेंगे बहुत ज्यादा आगर में लग रही है चलिए अब हम लोग चले आता है यहां से ले और लिया से और थीए फ़र छोड़ा आगे जाते हैं लदाक ठीक है फौर एक्जांबल गहां सुनिए तो बोपाल से जरनी ऍसटार्ट होती है राजिस्तान राज़िस्तान से लिया लिए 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 ऑफ Sh permanent करते हैं इसको लोग बोलते हैं यहां पे Turns'is क्या बोलता हैं मतलब जहां पिल्कुल भी तो तो मेरी लिमिट जो है वह इसारट होती है बोपाल से और मैं कहां तक के पहुँच जाता हूँ तो पहुच जाता हूँ लादाक सकते तो यह जो limit है वो इसार्ट वोई यहां से इसी लिया मैं इसको बोलता हूं lower limit क्या बोलता हूं भया lower limit और यह जो सबसे later सबसे last point है मेरा उसको मैं बोलता हूं भया यहां पर लिमिट देखिए तो इसको मैंने denote करा L1 और L2 से किसे डिनोट करा है यहाँ पर L1 और L2 से ओके तो इसमें कंटिनियर सीरीज में बोलता है तो यह जो वैल्यूज है किस फॉर्म में रहेगी हमेशा ग्रॉप फॉर्म में रहेगी इन विच वेरियस क्लास इंटर्वल लाइक 10-20 20-30 30-40 अब तो so on etc the following three methods are used to calculate arithmetic mean तो continuous सीरीज में डेटा हमेशा हम लोग को याद रखना है कि यह जो डेटा है हमेशा किस फॉर्म में रहेगा तो यह डेटा L1 और L2 के फॉर्म में रहेगा बट इस सीरीज में हम लोग को कुछ बाते और याद रखनी है हम लोग सबसे पहले बात करेंगे यहां पर exclusive वे की अब यह exclusive वे क्या होता है यहां द्यान देने वाली बात है यहां पर L1 और L2 लिखा हुआ है अगर यहां लिखा हुआ है 10 यहां लिखा है 20 तो अगली बार जो आपका L1 आता है वो इस L2 के बराबर होना चाहिए मतलब पहली वाली इसको हम लोग बोलते हैं exclusive वे क्या बोलते हैं यह तरीका सबसे सही होता है बट पहले लिख बात करें अगर ऐसा न देखे हम लोग बोलेंगे कि यह डेटा हमें गलत दिया हुआ है तो इसका नाम क्या हो जाएगा भाईया इसका नाम हो जाएगा इन्क्लूजव वे क्या हो जाएगा इंक्लूजव क्यासे होगा तो यहाँ एलवन और एलटू लिखा मैंने वन टू नाइन और फिर मैंने लिकाटें टू नाइटेंटीन अब यहाँ पर देखिए यह नाइन और यह टैन के बीच में कहा है भाईया गैप है अभी जो उसको nikalo निकालने के लिए मुझे करना पढ़ेगा मामा रिपीट टो निकालने के लिए करना पड़ेगा प्लस तो अब यहां पे नया l1 l2 क्या हो जाएगा तो 1-0.50 करेंगे तो कित्ता जाएगा 0.50 और अगर माल लेते converted into किसमें आ गया यह जो हमारे individual series अगर माल लेते है discrete series माल लेते हैं यह हम लोग माल लेते हैं क्या continuous series तो यह जो defect है वो mainly कहां दिखेगा आपको continuous series में ना तो individual में दिखने वाला है ना तो discrete में दिखने वाला है ठीके न यह कहां दिखेगा आपको continuous में तो आपको exclusive way जो है वो सही तरीका है तो उसको inclusive को कहां पहुचाना है हमेशा आपको exclusive way में पहुचाना है तो यहां देखिए यह दोनों बराबर हो गए मतलब हमारी continuous series क्या है सही हो गई बट teacher और problem अगर create करना चाहे तो क्या करेगी वह करेंगी ऐसा कि आपको midpoint या mid value दे अब यह midpoint और mid value कैसे निकाली जाती है तो इसको x या m कहा जाता है कैसे निकाले जाती है और teacher नहीं क्या करा यह x या m दे दिया for example दिया 2.5 17.5 12.5 17.5 इस तरी कैसे दे दिया अब आप क्या करेंगे आपको बोला गया 112 बनाने के लिए कैसे बनाएंगे तो अब देखिए इसके बीच में गाप कितने का तो सार इसमें इसमें बीच में जो आपको कितने का यह 5-5 का यह दो यहां average कितना आगया फाइब का आवरेज तो यह आगया 2.5 आपर रिपीट फाइवरेज कितना आगया 2.5 पाइब यह रिपीट 5 कितना आगया 2.5 भी आप हैं इसमें से जो जो जाए है उसको माइनस करते तो 2.5-2.5 is 0-2.5-2.5 is 5 अब य ये होजाएगा 15 ये होजाएगा 15 जो जाएगा 15 और ये हो जाएगा 20 अब साडियों आपने गलत किया है मैंने बूला हम गलत नहीं सर आधे लोग भजा सही कि है और गलत किया थो मैंने का कि एक सको अपने मिट neo अपने रहे लिब मुझािण पॉनला यक pouco तो यहां 11 कितना है या 15 पुट कर दिया 15 किता है 20 प्लास कर दिया डिवाइड बाइड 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 तू यह किता हो जाएगा 35 डिवाइड बाइड बाइड तू तो वैलिव किती है 17.5 अब यह 17.5 जो है यह देखिए मिड़ वैल्यू मिड़ पॉइंट है गलत है क्या कि सही है यह समझ में आया कॉंसेप्ट तो टीचर यहां तीन जगह से जहां तक जहां पर जाएगी वहां वहां से हम लोग बहुत अच्छे से निकल जाएंगे ओके डवाइल आपको समझ में आ चुका है कि जो भी ग्रूप् शॉटकर्ट में और इस्टरब डिविएशन में चलिए स्टाइट करते हम लोग डारेक्ट में अब यहां फॉर्मला क्या बोलता है एक सब्सक्राइब एक सब्सक्राइब और चलिए तो यहां पर fx का मतलब है कि जो फ्रीक्वेंसी दिया उसको मंटिप्लाय करना है आपक यहां पर एक चंब निकालने कर लूँ करना है यहां फquito करें यहां पर जाया तो यहां पर यह वैलियृ कि मरहां फिले और यह एल्टू के फॉर्म में दिया हुआ यह फ्रीक्वेंसिया आपको दिया आप टू सो ओन ठीक है अब कुश्चन एक बार समझ लिया हम लोगों नहीं अब हम लोग इसके फॉर्मले को समझते हैं समेशन अब फ्रीक्वेंसी को तब हमारे पास आंसर आएगा और समेशन अब यहां पर यह जो डेटा दिया हुआ यह किस फॉर्म में दिया है अब निकालना क्या भीया इससे मिड़ वैल्यू फॉर्मला क्या मैंने बोला भीया एक्स इकॉस टू एलवन प्लास एल्टू डिवाइड़ बाइड बाइटू तो कैसे आ गया भीया तो यह जीरो प्ल सकता हो अब आपके पास क्या है फ्रेक्वेंस अबेलेबल है तो number आपके स्टूटेंट को स्क्राइब आपने आपर फ्रिक्वेंसी मौलिया इसको एफ एक्स को मतलब यह म को मैं यहां पर एक्स भी मान सकता हो okay यहां लगा दिया मैंने मैं लटीप्लाय का साइन ओके यह सारी वैल्यूज आ गई 2.5 इंटो 2 इस इकोस तो 5 7.5 इंटो 8 यह उन आ गया इसका टोटल किता आ गया summation of fm यहां तो मैं इसको बोल सकता हूं summation of fx इसको किता हो गया बहुत यहां 405 यहां पर पुट करी वैल्यू इसको समयशन आफ एकस इसको समेशन आफ एफ एकस अपॉन समेशन आफ एकता है यहां पर 30 पर दिक्कत परिशानी है क्या आपको नहीं है यहां लोगों नहीं पहला मेठ़ड सौल किया जिसको लोग बोलता है direct method आगे हम लोग बढ़ते हैं आते हैं shortcut method पर shortcut method में क्या करना अब या बात याद रखती है कि वैल्यू को consider करना है जिसको हम लोग बोरना यहां पर एका मतलब होता है assumed value इस assumed value को आपको कहां से लेना है from x से कैसे लेना है तो सर आपने कहा minimum value और maximum value में से लेना है ठीक है और minimum और maximum में जो भी आपको समझ में आ रहा है वो value लें but minimum value और maximum value के बीच में जो value आए उससे आपको जादा वाली value लेनी हैं यह बात हमें याद रखना है ओके डी का मतलब क्या होता है म माइनस ए मतलब आपके जो भी एक्स की वैल्यू आईगी उसमें से एक को माइनस कर दो अब होता है और बात करेंगे हम लोग यहाँ पर frequency की यह हम लोग ने भी discussion किया की formula क्या होता है ओके यह हमारा question हो गया सारा L1 L2 के form में दिया है और number of student दिये है हम लोगों को ओके आगे हम लोग बढ़ेंगे यहाँ पर X और F दिया हुआ है number of student को मैंने क्या मान लिया है यहाँ पर F मान लिया है और यह mid value कैसे निकालता है X is equal to L1 plus L2 divided by 2 से अब यहाँ पर यह Dx दिया हुआ इसका formula क्या होता है भया X minus A होता है ओके अब यह दिया हुआ FDX ओके चलिए अब यह आपको दी हुए क्या L1 L2 के form में यह आपके frequency के mid value आपने निकाली कैसे निकाली mid value 0 plus 5 divided by 2 5 plus 10 divided by 2 10 plus 15 divided by 2 15 plus 20 divided by 2 20 plus 25 divided by 2 यह आगी value सारी यह आगी आपकी क्या X की value यह M की value आप क्या करना है इननों बुला Dx निकालने लिए क्या करना पड़ता है X minus A और X कहां से लेना पड़ेगा तो आपको mid value में सबसे बीच में क्या दिख रहा है आपको 12.5 तो 12.5 को consider कर लिया आपने यहां पर यह हो गया 12.5 consider नमारा ओके अब माइनस कर दिया तो 12.5 को minus करा इसमें से तो minus 10 इसमें से minus करा तो minus 25 विफ दो जीरो इसको minus करा 12.5 तो यह होगिया 5 22.5 minus करा 12.5 तो यह किता हो गया तैन अब इसको Dx को multiply करना है किस से आपको जिए F से यह कर दिया आपने इन दोनों को बच्छो multiply अब क्या आ गया भाया टू इंटू टैन माइनस ट्विंटी अब यह माइनस माइनस वालों की बिरादरी जादा है तो एक बात याद रखे negative लोगों की तादात हमेशा जादा रहेगी कभी भी किसी गलत चीज़ को सीखने के लिए किसी भी क्वालिफिकेशन की जरूत नहीं बिगड़ने के लिए कभी भी क्वालिफिकेशन की जरूत इसे यह यह नेगेट वैल्यू जो है यह हमारे जो मीन वैल्यू है उसको कम कर देती है ठीक है ना ओके तो इस नेगेटिव चीज़ों पर जादा देहां नहीं देने का है ऊके तो और 40 को मिला तो यह कित्ता होगा 90 और इसको मिला तो यह कित्ता होगा 60 मदर माइनस 60 है माइनस करा तो positive क्या आज़ा 30 अब एक के value किती मानी भाई आपने तो कहा सार 12.5 मानी मैंने चलिया अच्छी बात है तो आपकी deviation के value क्या आ रही है यहाँ पर positive अगर deviation के value अगर positive आ रही है इसका मतलब आपका answer assumed value से ज़्यादा आएगा assumed value से क्या आएगा भी या ज़्यादा आएगा ओके तो एक के value होगा 12.5 summation of fdx किता आ गया 30 और summation of fd किता है 30 ओके तो अब यहाँ पर हम लोग देखा 30 divided by 30 इस बार exam में 0 मत लिख देना तो answer भी 0 ही आएगा फिर आपका ऐसा नहीं करना भाई 30 बंजा 30 तो यह 12.5 में जुड़ गया 1.00 तो किता आ गया या 13.10 सुदा answer is 13.10 अब यह answer सही है कि गलते कैसे चेक करेंगे तो अब देखिए 12.5 प्लस 30 divided by 30 किता है 13.50 अब देखिए किसके बीच में आ रहा है answer तो इसके बीच में आ रहा है आपने क्या किया था 12.5 तो यह समझ में आ रही बात की answer हर condition में आपके सामने हैं यहां पर सारा का सारा ठीक है ना चलिए तो यहां पर हम लोग को समझ में आ जा कि shortcut method क्या होता है अब हम लोग बात करेंगे step deviation method के step deviation method में x bar is equal to tie a plus summation of fd-x upon summation of f multiplied by c अब यहां पर यह तो आपको पता है कहां से कर रहा है भी या from x अब यह जो d-dash x से वो क्या करना है तो d-dash x का मतलब होता है d-x upon c और मैं इसको क्या लिख सकता हूँ x minus a upon c c is the common factor which divides dx c होता है common factor जो डिवाइड कर सकता है किसको भया d-x को तो यह बात हमें याद रखनी है अब यह c क्या है भया तो आपने कहा सर common factor है और common factor क्या करता है divide कर सकता है किसको भया d-x को चलिए तो आप हम लोग मूव करते हैं हमारे step deviation method पे assumed summation of fd-x summation of f multiplied by c यह derivation लिखा हुआ है इसका पुरा का पुरा dx का मतलब होता है m minus a मतलब इसको मैं x minus a b ले ले सकता हूँ deviation of midpoint from assumed mean अब d-x का मतलब क्या होता step deviation assume from the mean divided by common factor common factor को क्या मान लिया आप लोगो ने यहाँ पे c summation of f तो क्या है पता ही है frequency का sum total तो यह description दिया हुआ है पुरा का पुरा step deviation का यह question दिया हुआ है आपके पास जो data है यह किस form में दिया है भाईया l1 और l2 के form में दिया है अब इससे क्या निकाल लेना आप x निकाल लेना x कैसे निकालेंगे l1 प्लस l2 divided by 2 इसका नामकरन तो करो बोलते क्या है इसको इसको बोलते है midpoint क्या बोलते हैं इसको मिड़ पॉइंट क्या बोलते हैं यह number of student को consider कर लो frequency हो गया काम कमाम चलिए आप हम लोग solution पर जाते हैं इसके marks की बात करिए आपको marks दिया है l1 और l2 के form में number of student दिया है f अब सबसे पहले focus करो formula पर क्या क्या चाहिए तो सबसे पहले a चाहिए आप a निकालने के लिए आपको x चाहिए और x कैसे निकलता l1 plus l2 divided by 2 से निकलता भाई चलिए l1 plus l2 मतलब 0 plus 5 divided by 2 करेंगे तो किता आएगा 2.57.5 12.5 17.5 22.5 यह value जागे इसमें से एक value क्या कर लो assume कर लो क्योंकि आपको क्या चाहिए भाई यहां पर a चाहिए क्या चाहिए ए चाहिए ओके यह कर लिया आपने assume माइनस कर देते है 12.5 को माइनस करना है 2.5 से माइनस 12.5 यह तो 0 यह जाएगा इसको भी माइनस कर दो 12.5 इसको भी माइनस कर दो 12.5 यह values आ गई इसका total नहीं करना है dx का total करने के आवशक्ता नहीं है ओके अब हम लोग आ चुक्ति एडेएग्स कि डिवाइड कर दो भाई ऐसा कोई नंबर बताओ जो डि-x कि वैलुव का हन्रेट परसेंट क्या कर सकता है दिवीजिबल कर सकता हो क्या है 55 से डिवाइड कर दिया यह देखिए है यह हमारी वैलुद जा गई माइनस टू माइनस वन जीरो वन और तू अब हम लोग आते हैं किस पे fdx पे किस पे आते हैं भाया fdx पे तो आप क्या करा हम लोगों ने जो frequency थी उसको d rush x से क्या कर दिया भाया डिवाइड कर दिया तो वाल्यू किती है यह देखिए 2 इंटो 2, 4, 8 इंटो माइस 1, माइस 8 देखिए फिर निगेटिव लोग आ गए ओके 6 इंटो 0 is equals to 0, 10 इंटो 1 is equals to 10 and 4 इंटो 2 is equals to 8 यह होगा है पॉजिटिव लोग टोटल किता भाया 18 इसका टोटल किता है माइनस 12, 18 जादा पॉजिटिव जादा आंसर की जो वैल्यू है समेशन आफ दी डश एक्स की वो किती आई 6 अगर यह वैल्यू पॉजिटिव है इसका मतलब आंसर इस मोर देन एजूम्ड वैल्यू पहले ही बता दिया कि आंसर जो है अजूम्ड वैल्यू से आपका जाद सब्सक्राइब यह आगया हमारा 12.5 कहां से आया सर तो आपने यह यहां से आया पॉजिटिव लिग दिया भी यह सिक्स समेशन आफ की वैल्यू सर आपने टोटल करके रखी थी 30 यह रग दी हमने 30 सी मतलब कॉमन फेक्टर विज डिवाइड द वाली आफ डिएक्स को डिव यहां पर देखिए इसको हम लोग कल्कुलेट कर लेते हैं तो 30 से काट देते भाया इसको तो 31 जा 30 तो 12.5 प्लस वन करा तो किता है 13.5 तो अब 13.5 तो आगया आंसर सही है कि कलाते हम देखें अज्यूम क्या करा था आपने 12.5 मतलब उसके सामने वाला क्लास इंटरवल होना हम लोग अब बात कर चुके हैं कि जो मीन है हमें किस तरीके से कैलकुलेट करना है ठीक है चलिए बट अब हम लोग को यह भी तो पता है कि मीन एक तरीके से कैलकुलेट नहीं होता है इसको हम लोग को दूसरे तरीके से भी कैलकुलेट करना होता है जिसको हम लोग बोलते है weighted arithmetic mean तो आईए हम लोग समझते हैं weighted arithmetic mean होता क्या है अब होता क्या है कि normal अगर केस में हम लोग बात करें तो सबकी frequency या सबकी values जो है वो equal होती है बट अगर माल लेते हैं अगर हम लोग को किसी चीज़ को preference अलग-अलग तरीके से देना है तो उस preferences को यहां कहा जाएगा weight for example एक class में माल लेते हैं कि section a section a में माल लेते हैं कि जितने भी students है उन सबका weight जो है वो 20 kg है for example और section b जो है उसमें सारे लोग का weight जो है वो 50 kg है चलिए तो अब क्या कर रहे हैं हम लोग class 9th में section a में जो बच्चे हैं उनका weight 20 kg है और जो 20 section में उनका weight जो है 50 kg है तो जब अलग-अलग यहां पे हम लोग values को लेते हैं same areas में मतलब class 9 तो same है बट यहां पे जो weight है वो क्या है इन लोग के अलग-अलग है तो इसी तरीके से हम लोग calculate करते हैं यहां पर weighted arithmetic mean ओके तो weighted arithmetic mean का formula क्या होता भया summation of w x upon summation of w अभी summation of w का मतलब यहां पर है weight से और यहां पर क्या करा मैंने weight को multiply कर दिया जो value given दी हुए है जिसको हम लोग बोलता है यह x दिया हुआ है और यह w दिया हुआ है तो यहां तक हम लोग को चीज़ा समाझ में आ गई कि अलग-अलग weight होने के कारण ही यहां पर हम लोग इसको क्या बोलता है weighted arithmetic mean ओके चलिए तो यह x के value दी हुए है जो की sequence में देखे रखी है 10 20 30 40 50 w की हम लोग बात करें तो यह weight है मतलब for example की मालने ते 10th number room में for example दो लोग रहते हैं 20th number room में मालने तेन लोग रहते हैं 30th room number में 4 40th में 6 और 50th room number में कौन लोग रहते हैं यह 5 लोग रहते हैं इन सब का क्या कर दिया मैंने sum total कर दिया अब क्या कर रहा इस x और w को क्या कर दिया भी multiply कर दिया अब इसको multiply करने के बाद जो value आई उसका हम लोगों ने sum total कर दिया that is 690 and the formula is weighted का formula क्या है भिया summation of w x upon summation of w अब इसका total कितना है भिया 690 upon 20 तो value कितनी आगे हमारी 34 तो इस तरीके से हम लोग calculate करते हैं weighted arithmetic mean चलिए और ऐसे ही वीडियो के लिए मेरे साथ बने रही है और इसके लिए करना क्या पड़ेगा एक छोटा सा काम करना पड़ेगा इस चैनल को like share और subscribe करना पड़ेगा क्यों करना पड़ेगा इसके फायदे अनेक है जैसे यहां पर जितने भी boards है class 6 से लेके class 12 सबका content और सब के teachers यहां पर F.O.C. available है मतला free of cost हर चीज यहां पर available है इसके साथ ही यहां preparation करवाई जाती है NEET, CLAD, JWA, AICVT, TET तो एक छोटा सा काम करना है बस क्या करना है चैनल को like, share और subscribe करना है ठीक है thanks for watching all